गुड बॉर्निंग तोल आफ यू तोड़े आइम गोईंग डिस्कस होमोजीनियस डिफ्रेंशल एक्वेशन एक्साइज 9.5 इस बेस्ट उन एक्साइज 9.4 इस बेस्ट ओन वैरियेबिल सेपरेबिल फस्ट और फस्ट दिग्री वैरियेबिल सेपरेबिल ध्यान रखिएगा बच्चों जब कभी भी डिफ्रेंशल एक्वेशन का कोश्चन आएगा तो आप स्टेप बाई स्टेप आगे पढ़िएगा ये नहीं कि आपने कोश्चन देखा और आपने सीरे होमोजीनियस लगा दिगा सबसे पहले आप ये देखेगा कि उसने वैरियेबिल सेपरेबिल तो नहीं लग रहा है जब वैरियेबिल सेपरेबिल नहीं लगेगा तब आगे पढ़िएगा तब आप होमोजीनियस पे आईएगा उसके बाद एक और एक साइस 9.6 है वो लीनियर डिफ्रेंशल एक्वेशन है उसके बारे में मैं बाद नहीं बताऊंगा लेकिन आपको ज प्रासन लाता हूं जैसे मानली यहां दो एक क्विशने हैं consider the following functions in x and y एक function f1 है एक function f2 है एक function f3 है f1 y square plus 2xy है यह आपका किस तहरे का function है implicit function है f2 क्या है 2x minus 3y क्योंकि यहां पर x और y involve है f3 क्या है sin x plus cos y अब homogeneous function को सबसे पहले हम लोग चेक करते हैं कि यह function homogeneous है या नहीं है इसके लिए हम लोग क्या करते हैं x को lambda x से replace करते हैं और y को lambda y से replace करते हैं तो मैंने यहां पर यही काम किया x को lambda x रखा y को lambda y रखा और मैंने देखा कि मेरा जो form आ रहा है f1 का वो आ रहा है lambda square f1 x y बिल्कुल ऐसे ही मैंने यही काम f2 में किया x की जगए lambda x रखा y की जगए मैंने lambda y रखा और मैंने देखा कि मेरा ये आ रहा है यानि f1 में degree 2 आ रही है lambda square आ रहा है और यहां पर degree 1 आ रही है फिर मैंने देखा f3 में f3 में मैंने कोशिश करी x की जगए lambda x रखने की और y की जगए lambda y रखने की लेकिन मेरा ये form में नहीं आ रहा है मेरा जो अभी previous functions थे उस form में ये नहीं आ रहा है यानि की जो आपका f3 है cannot be the form of lambda to the power n fxy यानि की f3 जो है वो उस form में नहीं आ रहा है ये function fxy is set to be homogeneous function of degree n if replace x and y by lambda x and lambda y equal to lambda to the power n fxy for any non-zero constant lambda आपने देखा कि f1 और f2 जो है वो इस form में आ रहा है लेकिन आपका f3 जो है वो इस form में नहीं आ रहा है तो जो इस form में आ रहा है ऐसी equations को हम लोग बोलते हैं कि ये homogeneous differential equation है we also observe that कभी कभार क्या होता है ये functions जो हैं बिल्कुँ simple way में ना करके कभी कभार y y x और x y y के form में आ आ आते हैं तो भी हम इसको देखते हैं we also observe that f1 x y अब आपने f1 x y को ये लिखा मान लीजे मैं इसका जो form है वो change कर दूँ मैंने यहाँ पर x square को मैंने यहाँ से common ले लिया तो मेरा form यह आ रहा है यानि कि अब मेरी जो f1 है वो इस form में आ रही है इसी तरीके से मैं अगर चाहूं तो यहाँ से y square को में ले सकता हूं तो मैंने y square को में ले लिया तो मेरा form इस टाइब से आ रहा है तो कहने का यह मतलब है कि आप lambda to the power and fx y को को आप इस तरीके से भी represent कर सकते है यहाँ से आपने x square को में लिया या आपने यहाँ या आपने यहाँ से y square को में लिया तो यह form आ रहा है यानि कि यह form भी हो सकता है और इस टाइब का form भी हमें कभी कभार question नहीं मिल सकता है therefore a function fx y is a homogeneous function of degree n if यह भी एक homogeneous function है वो कह रहा है कि इस type से भी अगर कहीं लिखा हुआ है तो भी आपका यह homogeneous function है x to the power n hy by x यहाँ पर x to the power n hy by x आ रहा है या y to the power n g1 x by y आ रहा है तो इस type से भी इस form को भी हम लोग homogeneous form कह सकते हैं function of degree n यह भी बोल सकते हैं हम लोग a differential equation of the form dy by dx equal to f xy is said to be homogeneous if xy is a homogeneous function of degree 0 अगर वो यह कह रहा है कि हम लोग अगर यहाँ पर degree 0 भी आ रही है तो भी हम लोग उसको homogeneous function बोल सकते हैं अगर यहाँ बोल न आ रहा है 2 आ रहा है 0 भी आ सकता है यहाँ पर 0 कब आएगा अगर मान लिजे लिखा हुआ है dy by dx equal to x plus y upon x minus y तो आप जब replace करेंगे तो आपका वहाँ पर lambda to the power 0 आएगा तो वो भी आपकी एक homogeneous equation है तो अगर कभी इस type से कोई form आता है कभी कभार अगर मान लिजे लिखा हुआ है to solve a homogeneous differential equation of the type अगर homogeneous equation को solve करना है मान कर उस सवाल को proceed करें तो भी हमारा वो equation solve हो जाएगा कभी कभार क्या होता है x equal to vy y मान कर भी solve होता है तो वो आपको question को देखने पर ही पता लगेगा कि आपको क्या चीज़ एजियूम करनी है और उसके बाद हम लोग क्या काम करेंगे इसको differentiate कर दिया जहाँ जहाँ इस type से हम लोग replace करके उसको आगे हम लोग proceed कर देंगे फिर आप देखेंगे कि homogeneous equation जो है वो आप भी convert होजागी variable separable में ये खास बात है इसकी जब आप इस type का replacement करेंगे इसमें तो homogeneous equation जो है after that converted into the variable separable तो हम लोग इस type के questions को आगे करते है now I am going to discuss all these questions of type homogeneous differential equation so that given differential equation is homogeneous सबसे पहले आपको homogeneous equation का form दिखाना पड़ेगा और फिर उसको and solve each of them तो मैं वो procedure आपको नहीं करके बताऊंगा यहाँ पर क्या है पहले मैं first question को आपको करके दिखाता हूँ मैं यहाँ पर आपके सामने first discuss करूँगा मैं आपके सामने यहाँ पर fifth question discuss करूँगा और मैं आपके सामने third question discuss करूँगा one, three, five बाकी आप अपने आप करेंगे questions बहुत असान है लेकिन थोड़े से long procedure है तो मैं आपको पहले first question को discuss करके हम लाता हूँ x square plus x y dy equal to x square plus y square dx सबसे पहला काम है d y by dx के form में लिखिये x square plus y square upon x square plus x y सबसे पहले आपको चेक करना है कि यह जो आपका function है यह आपका homogeneous है या नहीं है इसको मैंने आपको बता दिया एक मैं करके समझा दे रहा हूँ बाकी आपको खुद करना है x की जगए lambda x औ lambda y से replace कर दी रहे तो यह lambda square x square plus यह आपका आजाएगा upon यहाँ पे क्या आएगा lambda square x square plus x y आजाएगा यह आपका cancel हो जाएगा यानि की lambda की पावर दी रो f1 x y आपका इस form में आ रहा है यानि की यह homogeneous है यह process आपको करके दिखाना पड़ेगा अब मैं आपको आगे बदाता हूँ अब अगर यह चीज हो गई तो मैंने आपसे कहा था substitute we put y equal to vx अब इसको differentiate कर लिए तो क्या आएगा dy by dx equal to v plus x dvy by dx यानि की अब हमें अपने question में जहाँ dy by dx लिखा हुआ है वहाँ पर हमें dy by dx के जगा यह चीज पूट करनी है और y की जगा vx को पूट करना है और उसके बाद आप देखेंगे कि यह question जो है वह आपका convert हो जाएगा variable separable में तो हम लोग इस question को करते हैं put कर दीजे v plus x dvy by dx equal to यहाँ पर x square plus y square के जगे चा रखेंगे v square x square plus upon x square plus y के जगे v x रखेंगे तो v x square आजाएगा x square common लिए तो one plus v square आजाएगा upon वन प्लस वी आ जाएगा इस वी को आप इधर ले आईए यह आपका आजाएगा अब आप क्या काम करेंगे वन प्लस वी एलसी हम आ गया वन प्लस वी स्क्वाइर माइनस का वी और माइनस का वी स्क्वाइर यह और यह आपकर कैंसल हो गया तो आपकर क्या आया वी माइनस वन अपॉन वी प्लस वन इधर माइनस लगा लिए यह हो गया डी वी भाई करें दी एक्स और यहां एक्सो ओगया अब आपका याप काम करें इसको व्यरियाबिल सेपरेबल कर लिए देखें मेरा इकानिका मतलब है वी प्लस वन V-1DV equal to minus DX upon XR अब आपका यह separate हो गया V का हिसाब किताब V से set हो गया X का हिसाब किताब X से set हो गया यानिकि इसी को हम लोग वोगते हैं variable separable अब आप क्या काम करीए integrate कर दी जे integrate both sides अब यहां पर भी integrate कर दी जे इधर भी integrate कर दी जे आगे देखते हैं यहां पर क्या है degree equal है मैंने कहा था degree अगर equal है तो आपको divide करना पड़ेगा तो divide कर देते हैं V minus 1 divided by V plus 1 1 आएगा V minus 1 minus plus यह cancel हो जाएगा यह आपका 2 आजाएगा इसको आप कहले सकते हैं इसको आप split कर दीजे तो यह आपको कहाएगा 1 plus 2 upon V minus 1 यह आपका dv हो गया equal to यह आपका आगया log x minus का आ रहा है आने दीजे और यहां आप चाहें तो एक constant तगा लिए जोड़ दीजे प्लस c यह constant को मैं बाद में change भी करता हूँ उससे परशान होने की जरुवत नहीं है अब आप इसको separately कर दीजे v आएगा यहां पर और यहां क्या आएगा 2 log v minus 1 चाहें तो आप इसको इसे लिख लिए plus log x equal to c यह आपका हो जाएगा अब आप v की जगए वापस value को put कर दीजे आपने क्या माना था y equal to vx यानि v की value क्या है y by x है plus log x equal to c यह आपका final answer आगया note कर लिए question number 2 भी आप बहुत अराम से इसको कर देंगे सबसे पहले आपको check करके दिखाना है मैंने आपको step समझा दिया है x की जगए lambda x y की जगए lambda y करके पहले आपको homogeneous का form दिखाना है उसके बाद हमें आगे के बढ़ाना है यहाँ पर भी y equal to vx कर देंगे और हमारा अराम से question प्रोसीड हो जाएगा मैं question number 3 आपको सुन जाता हूँ minus 2xy dy x square minus y square यह लिखा हुआ है आपका dx मेरी आदा था dy by dx लिखने की तो मैं dy by dx ही लिखूँगा dy by dx equal to x square minus y square upon minus 2xy इसको interchange कर लेते हैं y square minus x square upon 2xy ताकि यह minus पर हम लोगों को problem नहीं करेगा यह हमारा question आ गया अब वही काम करना है x की जगे lambda x रखना है यह आपका f1 xy हो गया यह fxy मान लिजे x की जगे lambda x रखना है y की जगे lambda y रखना है फिर देखना है कि homogenous का form आ रहा है कि नहीं आ रहा है वह आपको check करके दिखाना है अब यहाँ पर वह आपको check करना है अब मैं आगे बढ़ता हूँ let y equal to vx यानि की यह क्या होगा dy by dx equal to v plus x dvy by dx अब मैं यहाँ पर put कर दूँगा y की जगा vx रखेंगे तो v square x square minus x square upon 2x vx equal to v plus x dvy by dx यहाँ से x square common लेंगे तो cancel होगा तो आपका आजएगा v square minus 1 upon 2v अब आप इस v को भी इधर ले आ सकते है equal to x dvy by dx इसको स्वाद सिंप्लिफाई कर लेते हैं 2v आजएगा v square minus 1 minus 2v square equal to x dvy by dx यह आपका आजएगा minus का v square minus common ले ले लिए आपका कुछ इस टाइप का आजएगा equal to x dvy by dx अब variable separable कर लेते हैं dx upon x को इस तरफ कर लेते हैं और v वाले को उस तरफ कर लेते हैं dx upon x इधर रह जाएगा minus कुछ आएगा लगे रहने दिए कोई प्रॉब्लम नहीं करेगा आपको dv इधर रहने दिए 2v upon यह इधर रहने दिएगा v square plus 1 integrate both sides integrate both sides कुछ बच्चे इसको ऐसे भी लिख लेते हैं आप इसको इस तरफ लेगा यह कोई प्रॉब्लम नहीं करेगा plus 2v v square plus 1 dv equal to 2 ऐसे भी हम लोग लिख सकते हैं इसको यह हो गया log x plus इसको t मानेंगे इसको t मानेंगे तो यह मिलेगा आपको आपने पढ़़ा है किसमें? x i7.2 में इसको t मानेंगे यह मिल जागा तो मैं अब यह सब जो portion है यह सब मैं आप डारेक्ट कर रहा हूं तो यह आपका आज़ा का log e v square plus 1 equal to log c ले लिए अगर log में आ रहा था log c constant ले लिए आप यह step बच्चों को नहीं समझ माया v square plus 1 को t माने आप तो 2v dv equal to dt हो जागा 2v dv की जगा dt लिख दिया dt upon t का क्या होग लॉक t हो गया t की जगा यह रख दिया अब आप क्या काम करिए log x plus log v की जगा आपको क्या रखना है y by x रखना है यानि कि y square upon x square plus 1 equal to log c आप इसको आंसर को ऐसे भी लिख करके आ सकते हैं एक्जाम में नहीं तो चाहें थोड़ा simplify कर दी रहे answer आजाएगा question number 5 को देखिए यहाँ पर जो भी form हा रहा है cos bracket way y by x तो मैंने अभी आपको बताया था कि आप को जब मैंने कहा था कि y square को आप लीजे comment तो वो भी आपका y by x के form में आ जा रहा था आपका h y by x g x by y के form में आ रहा था अगर y by x के form में आ रहा था y by x को भी मानेंगे तो भी तो बात वही है y equal to vx और x by y को भी मानेंगे तो x equal to vy हो जाएगा तो खेर यहाँ पर हमें तुरंट पर लग रहा है कि हमारा जो है y by x x equal to v मानेंगे तो y equal to vx आ जाएगा इससे पहले आपको इसी question को पहले आपको क्या करके दिखाना है पहले आपको इसको homogeneous proof करना है मैंने आपको बताया जहाँ x लिखा है वहाँ पे lambda x रखना है जहाँ जहाँ y लिखा है वहाँ आपके lambda y रखना है और उसके बाद इसको ठीक से दिखाना है कि हमारा जो है वही आ रहा है आपका homogeneous equation का जो form होता है lambda to the power n f x y आ रहा है तो पहले आपको वह चीज़ चेक करके दिखानी है मैं वह step अब यहाँ कर नहीं रहाँ वह step मैं आपको चेक करके नहीं रिखा पाऊँगा क्योंकि यहाँ पर मैंने आपको संधा देगा है अब मैं आगे बढ़ लाओ अब मैंने क्या काम किया let y by x equal to v y equal to v x किया जहाँ जहाँ इसमें y था मैंने वहाँ वहाँ जो है क्या रख दिया y की जगर मैंने v x लग दिया और मैंने d y by dx equal to v plus x d vy dx कर दिया मेरा यह कहने का मतलब है मैंने इस question को पहले ठीक से लिखा लाइए मैं आपको समझा दिखा हूँ आप d y by dx को एक तरफ ले आईए equal to ठीक से लिखा और इस form में ले आया लेकिन पहले आपको वोची चेक करके दिखानी है कि वो homogeneous का form आ रहा है के नहीं आ रहा है मैंने आपको बार बार बता दिया कि वो replace x की जगए lambda x और y की जगए lambda y करके दिखाना पड़ेगा वो step पहले दिखाना है तभी हम लोग show करेंगे कि वो homogeneous equation है या नहीं है अब आपको यहाँ पे क्या काम करना है आपको dv by dx की जगए v plus x dv by dx रखना है और y की जगए vx रखना है जब आप इतना काम कर लेंगे तो आपका equation इस type से आ जाएगा जब आप इसको simplify करेंगे तो आपका यह आ जाएगा अब आपको क्या काम करना है इस v को इतना ले आएगे v cos v plus v sin v upon v sin v minus cos v minus v upon 1 x dv by dx कोई problem नहीं है पहले हमें इसको simplify कर लेता हूँ v sin v minus cos v यह आपका जगा v cos v plus v square sin v minus k v square sin v plus का v cos v यह और यह cancel हो जाएगा 2v cos v upon v sin v minus cos v आप क्या काम करिए x dv upon dx अब आप variable separable करने के कोशिश करिए तो dx by x यह आपका जाएगा v sin v minus cos v upon 2v cos v equal to dx by x यह आपका dv आजाएगा now integrating both sides यह आपका log x आगिया आने दीजिए अभी हमें इसको जोड़ दूँँगा अपने आप अब आप देखे ध्यान से अगर मैं इसको t मानता हूँ v cos v को अगर मैं t मानता हूँ तो v minus sin v आएगा मैं आपको थोड़ा सा समझा दे रहा हूँ v cos v को अगर मैंने t माना तो क्या आजाएगा v minus sin v plus cos v v को करेंगा तो क्या आजाएगा आपका इसको आप v के respect में करिए तो आपका आजाएगा v minus sin v plus का v का 1 हो जाएगा equal to dt by dv तो यह आपका आजाएगा तो यहाँ से minus sin common ले लिजे यहाँ से minus sin common ले लिजे तो minus जब common लेंगे तो क्या आजाएगा आपका cos v minus का v sin v upon v cos v dv अब आपने देखा कि अगर मैं इसको t मानता हूँ v cos v को t मानता हूँ तो मेरा उपर और चीट आजाएगा यानि कि यह क्या आजाएगा dt upon t आजाएगा dt upon t का मतलब होता log t log t का मतलब ठीक है यह वापा सब देए v cos v plus का log x equal to log x आप चाहें तो कहीं भी log c जोड़ सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ log x plus log v cos v equal to log c अब आप v की value आपस रख दीजे सभी को पता है v की value क्या है v की value क्या है बच्छों y by x y by x cos y by x equal to log c ये आपका अंसरा जाएगा